हेलो दोस्तों स्वागरत है आप सभी का हमारे यूटूब चैनल यंत्रा डोस बे आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ वीज रोपने वाली मशीन हैंड पूस्टीडर मशीन या भी हमारे किसान भाई उसे टोकन यंत्री भी गहते हैं आज की डेट में यह मशीर किसान भाईयों के लिए काफी फायजय मत और लाबदायक सावित हो रहे हैं तो दोस्तों यह है बीज रोपने की मशीन टोकन यंत्र चलिए जाल लेते हैं इस मशीर की क्या का इंसिस्ट आये हैं क्या क्या खूबिया है और इसे हम कहां इस्तमाल कर स दोस्तों पहले किसानों को बीज रोपने के लिए सारा दिन का वक्त लग जाता था एक एक बार में एक इक बीज रोपा जाता था लेकिन इस टोकन यह से की मदद से कोई भी किसान महिला फुरूस बच्चे सिर्फ आदे गंड़े से 40 मिनड में बड़ी यह आसारी से बीज क हिसी करें लोपा जा सकता है इस बीज की यह नोजल सहे बारा नोजल्स टोटल लगे रहते हैं इन इस फीश्दत वीज और देमिशान में 135 गिरता है जो में pmf1 आए में गिरते जाती है और प्लांड होते जाता है तो चलिए दोस्तों इस टोकन यह तकी क्या-क्या विजिशता है है क्या-क्या-फाइदेया लेने के जान लेते हैं पहला सबसे बड़ा फार्मिंग है बड़ा खेती है दस एकड बीस एकड की जमीन है उन्हें अगर किसी से तो मजदूर लगा के पूरी में बीच रोपवा सकता है। दूसरा फाइदा यह है इस मशीन को लेने का हर पिसान को बीच रोपने के लिए अलग-अलग दूरी तरह करनी होती है। जैसे कि कोई बाल लगाता है तो उसे अधिक दूरी पे लगानी होती है। कोई कपास लगाता है तो उसे कम दूरी पे लगानी होती है। तो इसमें यहां फेसलिटी दी हुई है कोई दिस्टेंस अजश्मेंट का किया हुआ है। अगर कोई minimum पांच इच तक लगाना चाहता है, तो भी लगा सकता है, अगर 12 इच तक का डूरी के लगान सकता है, तो वो भी लगा सकता है, तो minimum इसमें 15 इच से इसके बीजों की काफी बचत होती है और यह है हमारा दूसरा मॉडल सीड कम फर्टिलाइजर यह डबल पॉक सीडर भी इसे बोलते हैं इस मशीन के मदद से कोई किसाथ बीज के साथ साथ खाद भी दे सकता है इसमें दो नोजल्स एक साथ होते हैं एक बीज के लिए होता है और एक खाद के लिए होता है तो इसमें दोनों की सुविदा दी हुई है तो आए दोस्तों बात करते हैं इस मशीन की क्वालिटी के बारे में अब दोस्तों यह मशीन जो है हेवी फाइवर की बनी होती है जिसके कारण इसमें तूटने का डर य। बिगड़ने का डन्क बहुत ही कम होता है। यह मशीन जो है इसकी जो लोग समय नॉजल के सब्समें व का इसमें बहूत ही जबish बनी होती हैन। जिससे इसमें नमी के कारण जंग नहीं पकड़ता है। अगर हम इस nozzle को steel की जगा iron का बनाते हैं, लोहे का बनाते हैं, तो यह जो बीज रोपने के समय इसमें नमी के कारण जंग लग जाता है, जिससे यह बहुत ही ज़त दश्ट हो जाता है, लेकिन यह जो steel का बना इसके कारण इसमें जंग नहीं लग पाता है, और यह काफी long durable हो जाता है, अगर कोई किसान भाई इस मशिन को पर्चेस करता है, खरीचता है, तो जानते हैं इस मशिन के साथ हमें और क्या-क्या मिलेगा, दोस्तों इस मशिन के साथ हमें टोटल यह 10 किसमें का roller मिलता है, जिसके हम लोग अलग अलग बीच प्रोप सकते हैं तो इसमें हमें 10 रोलर मिलते हैं और यहां जो सिंगल बॉक्स सीडर मशीन है इसके साथ हमें यहां कुछ फाइवर के चुबड़े मिलते हैं जिससे हम लोग बीच की दूरी जो है एड़ेस्ट कर पाएंगे तो Trusteeusz आप बाप कर लेते हैं इस मशीनों की क्या कीमत है यहां जो सिंगनल मॉक्स माजे सीडर मसीन इस मशीन की कीमत 7000 रुपीख साथ हजार और यह जो डबल म्वावाइ सीडर मसीन इस मशीन की कीमत आपका 900 रुप लिए आपको लिंक हमारे description box में दी हुरी है आप इसे लिंक से buy कर सकते हैं purchase कर सकते हैं या फिर आपको हमारे दिये हुए नंबर पे भी कॉल करके इस मशीन को अपने घर तक मंगवा सकते हैं उमीर दोस्तों आज को हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक, सेर और कमेंट करना लाख दिले और अगर आप हमारे चैनल पे न्यू है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें जिसते हमारा हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँख सकें थैंक्यू लिए